अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इंशाअल्लाह इस लेक्चर से हम चैप्टर नंबर एट जो है mathematical induction and binomial theorem जो है, यही पूरा नाम है ना मेरे ख्याल में। पहला पोर्शन जो है इसका आ, पहला पोर्शन जो है वो mathematical induction का है, उसको जरा देखेंगे। उसके बाद जो बाइनोमियल थ्योरम से रिलेटेड पोर्शन है उसको डिस्कस करेंगे। तो पहले ये वाला टॉपिक डिस्कस करके exercise eight point one solve करेंगे, एट पॉइंट टू भी हो जाएगी, फिर बाइनोमियल थ्योरम पे हम आ जाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि चैप्टर उन बदनसीब चैप्टरों में से है, खासतौर पे mathematical induction का पोर्शन, जिसको एज अ क्वेश्चन के आ, लिए पढ़ाया जाता है बस, कि मतलब इस टॉपिक का बस एप्लीकेशन यही है कि क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। आ, इसके बैकग्राउंड कुछ नहीं बताया जाता, इसका मतलब नहीं बताया जाता, बस ये बोला जाता है कि n equal to one पे प्रूव करना है, फिर n equal to k पे एज्यूम करना है और k plus one पे प्रूव करना है। तो बस यही बातें बोली जाती हैं। स्टूडेंट भी फिर यही रट्टा मार के वो सवाल कर देते हैं। सवाल इतने मुश्किल नहीं होते, सिंपल मैथ होती है, अलजबरा लगानी है आपने तो वो सवाल हो जाता है, टीचर भी खुश बच्चे भी खुश। लेकिन इंशाल्लाह इसको जरा समझेंगे कि इस टॉपिक का मतलब क्या है और क्यों जरूरत पड़ी हमें, हर चीज होती है। जो मेरा मशहूर ज़माना सवाल है कि यार जब भी किसी टॉपिक को स्टार्ट करो तो पहला सवाल होना चाहिए कि क्यों पढ़ रहे हो, आ, क्या प्रॉब्लम इसने सॉल्व की है, क्या प्रॉब्लम आ रही थी जिसको सॉल्व इसने किया है, किस तरीके से सॉल्व किया है, आ, फलाना फलाना, ये सारे सवाल आप लोगों के जहन में आने चाहिए। तो सबसे पहली बात बच्चों, mathematical induction होती क्या चीज है, क्या टेक्निक है ये, क्यों जरूरत पड़ती है इसकी। तो सबसे पहले तुम देखते हैं जरूरत इसकी पड़ी क्यों है। एक मैथ में एक पूरी फील्ड होती है, बाय the way topics जो है ना डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के अंडर आते हैं, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, ठीक है, जो आपने चैप्टर नंबर सेवन भी पढ़ा है, ये भी पढ़ा है, चैप्टर नंबर फाइव ग्रुप्स हो गया, सब डिस्क्रीट मैथ के टॉपिक होते हैं। इसी तरह एक टॉपिक होता है लॉजिक का। ये सिंध बोर्ड में तो नहीं है, आपको फेडरल बोर्ड में, पंजाब बोर्ड में, इन बोर्ड में नजर आ जाएगा लॉजिक का पोर्शन। ये जो लॉजिक है ना, इससे रिलेटेड मैंने यूट्यूब पे वीडियो भी अपलोड की हुई है, टॉपिकल वीडियोस की एक प्लेलिस्ट है, वहां पे जाके आपको मिल जाएगा डिटेल में डिस्कशन इसकी। मैं कुछ मुख्तसर सी बातें बता देता हूँ। लॉजिक की एक दो टर्म्स होती हैं। प्रोपोजिशन, ये वर्ड आपने चैप्टर नंबर एट में बहुत दफा सुना होगा, प्रोपोजिशन। प्रोपोजिशन बेसिकली एक स्टेटमेंट होती है, मैथ के अंदर भी स्टेटमेंट दी जाती है, uh, लेकिन ये एक ऐसी स्टेटमेंट होती है कि जिसका आंसर दो ही हो सकते हैं, या तो वो स्टेटमेंट ट्रू होगी या वो स्टेटमेंट फॉल्स होगी। Uh, ऐसा कोई केस नहीं है, मतलब आइदर वाला केस है। अभी आप प्रोबेबिलिटी पढ़कर आए हो, आइदर ट्रू और फॉल्स। और यहां पे जो और है ना, जिसने चैप्टर नंबर सेवन पढ़ा है, मैंने बताया था, यहां पे जो और है वो एक्सक्लूसिव और होगा। इस कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं, एक्सक्लूसिव और का मतलब कि at a time true false नहीं हो सकती, या तो ट्रू हो या फॉल्स हो, कोई भी आपकी स्टेटमेंट। मैथमेटिकल को छोड़ दो, फॉर एग्जांपल रियल लाइफ की बात करते हैं। अगर आपको बोला जाए कि आज टेम्परेचर छत्तीस से अबव है अब ये स्टेटमेंट है, छत्तीस से अबव अगर टेम्परेचर होगा तो ये स्टेटमेंट ठीक मानी जाएगी, अगर छत्तीस या छत्तीस से कम होगा तो स्टेटमेंट रॉन्ग मानी जाएगी। या तो ट्रू है या फॉल्स है स्टेटमेंट। इसी तरीके से आज बारिश हो रही है, अगर तो बारिश हो रही होगी तो स्टेटमेंट ट्रू, नहीं हो रही होगी स्टेटमेंट फॉल्स। मैथ में ले आओ, क्या फोर डिविजिबल है टू से? बिल्कुल डिविजिबल है। फोर को टू से डिवाइड करते हो तो आंसर एक डेसिमल नहीं आ रहा, इसका मतलब डिविजिबल है, बिल्कुल स्टेटमेंट ठीक है। इसी तरीके से कोई भी आप स्टेटमेंट ले लो तो या तो ट्रू होगी या फॉल्स होगी, उस वाले स्टेटमेंट को आप बोलते हो प्रोपोजिशन, ठीक है। मेडिकल uh, की टर्मिनोलॉजी में ऐसी भी स्टेटमेंट होती है जिसमें बैकवर्ड ट्रू फॉल्स भी हो सकती है। लॉजिक में मैंने बताया, फॉर एग्जांपल कोई भी आप दवाई खाते हो तो दवाई तो ये क्लेम करती है ना, फॉर एग्जांपल आपने डिस्प्रिन खा ली तो आपके सर में दर्द खत्म हो जाएगा। अब कुछ लोगों के सर में दर्द खत्म हो जाता है, आपने कुछ लोगों के मुंह से सुना होगा, वो कहते हैं कि यार हमें दवाई काम नहीं करती, हमारे पे असर नहीं करती है दवाई। तो सेम किसी बंदे पे वो असर कर रही है, उसके लिए वो स्टेटमेंट ट्रू है कि दवाई असर कर रही है, और किसी और बंदे पे असर नहीं कर रही, उसके लिए स्टेटमेंट वो फॉल्स है। तो मेडिकल की टर्मिनोलॉजी में ऐसी स्टेटमेंट होती है जो बैकवर्ड ट्रू भी हो सकती है, फॉल्स भी हो सकती है, ये डिपेंड कर रहा होता है। खैर बहरहाल मैंने प्रोपोजिशन के बारे में आप लोगों को बता दिया। तो इसी तरीके से आपके पास अगर कोई मैथ में स्टेटमेंट हो और आपने पता करना हो कि स्टेटमेंट ठीक है या गलत है, मतलब ट्रू है या फॉल्स है, तो आप किस तरीके से पता करोगे? कुछ स्टेटमेंट होती हैं जो इजी होती हैं, जो आप आसानी से पता कर लेते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं बहुत ही आपको बच्चों वाली एग्जाम्पल देता हूं। क्या अगर मैं बोलूं कि बताओ टू एन जो है वो एक इवन नंबर है, ये मैं स्टेटमेंट दे रहा हूं, टू एन एक इवन नंबर है, आप बताओ क्या मेरी बात ठीक है या गलत है? तो ये आप आसानी से बता सकते हो। फॉर एग्जाम्पल इसमें मैं बोलता हूं कि two n belongs to even number, और मैं बताता हूं तो एन यहाँ पे क्या है, for example n natural number है यहाँ पे। अब ये स्टेटमेंट मेरी ठीक है या नहीं कि टू एन वाकई इवन नंबर है या नहीं, आप चेक कर सकते हो वैसे इसको कि आप एन की वैल्यू कोई भी नेचुरल पुट कर दो, आप एन की वैल्यू टू पुट कर दो आंसर फोर आएगा, फोर एक इवन नंबर है। आप एन की वैल्यू सौ पुट कर दो आंसर दो सौ आएगा, दो सौ भी एक इवन नंबर है। तो आप आसानी से बोल सकते हो कि यार ये स्टेटमेंट ठीक है, टू एन जो है ये बिलोंग कर रहा होगा इवन नंबर से। इसी तरीके से मैं स्टेटमेंट दूं टू एन प्लस वन जो है ये बिलोंग कर रहा है ऑड से, और where n belongs to natural number, तो आप बोलोगे हाँ ये बात भी बिल्कुल ठीक है। क्यों? आप एन की कोई भी वैल्यू पुट करोगे टू एन तो इवन नंबर होगा, टू एन में जब भी किसी इवन नंबर में आप वन ऐड करते हो तो वो ऑड बन जाता है। तो अगर टू एन में आप वन ऐड करोगे डेफिनेटली वो क्वांटिटी क्या होगी, वो ऑड हो जाएगी। तो ये स्टेटमेंट आप ऐसे प्रूव कर सकते हो, मतलब इसमें तो कोई ऐसा इश्यू नहीं होगा आपको। लेकिन कुछ स्टेटमेंट ऐसी होती हैं जिनको आप इस तरह प्रूव नहीं कर सकते, आ, आप ये आ, मालूम नहीं कर सकते क्या स्टेटमेंट ट्रू है नहीं। अच्छा एक बात ध्यान में रखो, जब भी बात की जाती है ना कोई स्टेटमेंट ट्रू है नहीं, तो आपने हर वैल्यू पे देखना होता है। अगर इसकी डोमेन में जो आप कंसीडर कर रहे हो अगर एक वैल्यू भी इसको रॉन्ग कर रही है ना तो वो स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। स्टेटमेंट को आप ट्रू उसी वक्त बोलोगे जब वो हर वैल्यू पे सेटिस्फाई हो रही है, मतलब एन की नेचुरल कोई भी वैल्यू हो अगर वो यहाँ पे पुट करो और आंसर आपका इवन नंबर आ रहा है तो ये स्टेटमेंट ठीक मानी जाएगी। अगर कोई एक भी ऐसी वैल्यू है जिसपे इसका आंसर इवन नहीं आ रहा तो स्टेटमेंट को आप गलत कह दोगे। तो एक भी काफी है। जैसे होता है ना चांद इस्लाम में आ, अगर एक भी सच्चे बंदे की गवाही मिल जाए कि यार उसने चांद देख लिया है तो रोजा हो जाएगा, या अगर ईद का देख लो तो ईद हो जाएगी। एक बंदे की, सच्चा बंदा होना चाहिए, ये नहीं कि दस बंदों की नहीं चाहिए, एक बंदा चाहिए, सच्चा बंदा होना चाहिए, गवाही दे सकता है। इसी तरह एक बंदा हो यहाँ पे जो स्टेटमेंट को गलत करेगा, स्टेटमेंट गलत मानी जाएगी, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल और स्टेटमेंट आप पिक करते हो और आप बोलते हो कि यार फॉर एग्जाम्पल मैंने एक स्टेटमेंट, ये बहुत बच्चों वाली स्टेटमेंट है, one plus two plus three sum of first n natural number किसके बराबर होते हैं, n plus one upon two. ये स्टेटमेंट है कि ये पूरी चीज बराबर है इसके। अब आपने प्रूफ करना है। अब ये वाली स्टेटमेंट थोड़ी इजी है, आप इस पर अरिथमेटिक सीरीज का फॉर्मूला लगा के प्रूफ कर सकते हो, आ, तो आपका प्रूव हो जाएगा सवाल कि यार आपने ये स्टेटमेंट ठीक है। इसी तरह कुछ लोग मैनुअल पुट कर रहे होते हैं। अच्छा बाय the way यहाँ पे नोटेशन जो मेरे जहन में ना मैंने लिखा हुआ नहीं होता ये, क्योंकि वरना अगर मैं लेक्चर बोर्ड में पहले से लिख दूं ना टाइम काफी लगता है, तो इससे टाइम बच जाता है मेरा। ये जो प्रोपोजिशन है ना ये आपको इस तरह नजर आएगी, कोई भी स्टेटमेंट लिखी होगी पी एन से रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। तो क्या मतलब क्या है इसका? पी का मतलब प्रोपोजिशन और एन का मतलब कि प्रोपोजिशन एन पे डिपेंड कर रही है, कि जनरलाइज आपने जो जनरल फॉर्म लिखी हुई है वो एन की फॉर्म में लिखी हुई है, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर बोला जाए पी वन, तो पी वन का मतलब एन की वैल्यू आपने वन पुट की है स्टेटमेंट के अंदर, पी टू का मतलब आपने स्टेटमेंट में टू पुट किया एन की जगह पे। तो कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि एक तो मैनुअली आप करो, क्या वन पुट करो यहाँ पे स्टेटमेंट में, फिर टू पुट करो। अच्छा अगर वन पुट करोगे तो मतलब क्या है, एन इक्वल टू, अच्छा पहले एक और बात ध्यान में आगे, यहाँ पे आप जब भी, अभी मैं आगे डिस्कस भी करूंगा, आप एन की वैल्यू वन से स्टार्ट करते हो बात। मैंने ये सीक्वेंस में ही बात आप लोगों को यूट्यूब पे तो शायद नहीं बताई होगी क्योंकि वो काफी पहले अपलोड हुई थी वीडियो। याद रखना एन की वैल्यू वन भी कंसीडर की जाती है स्टार्टिंग, या कभी जीरो भी कंसीडर की जाती है। आप ऐसी भी जगह देखोगे जहां पे अभी हम डिस्कस करेंगे ना बेस केस जिसमें एन इक्वल टू वन आप पुट करते हो प्रूफ करने के लिए, तो कितनी जगहों पे आप एन इक्वल टू जीरो भी हो रहे होगे, आपकी बुक में नहीं है, लेकिन कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की लैंग्वेज में जीरो आप कंसीडर करते हो, वहां पे जो सीक्वेंस है वहां पे जीरो टर्म भी कंसीडर की जाती है, लेकिन मैथ में ज्यादातर आप एन इक्वल टू वन से स्टार्ट कर रहे होते हो। तो जहन में रखो कि जीरो देखो तो समझ जाओ कि अलाउड है, कोई बहुत बुरी चीज नहीं है। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में आप डिस्कस कर रहे हो तो जीरो टर्म वहां पे आ रही होती है। दूसरी बात, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूं प्रोपोजिशन में n की वैल्यू मैं टू पुट कर रहा हूं, इसका मतलब क्या है? टू का मतलब लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है, शुरू की दो टर्म। अगर मैं n की जगह टू पुट कर रहा हूं ना कि आप इस प्रोपोजिशन को चेक करो n की वैल्यू टू पे, इसका मतलब क्या है लेफ्ट हैंड साइड पे कि शुरू की दो term. n equal to four put करो शुरू की चार term, n equal to ten शुरू की दस टर्म, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड पे तो ये कंसीडर करो, तो शुरू की दो टर्म क्या है, वन प्लस टू।
Equal to right hand side पे n की वैल्यू टू पुट कर दो, तो यहां पे टू पुट कर दो, two plus one upon two, क्योंकि देखो मतलब यह है कि लेफ्ट हैंड साइड पे एक सीरीज है, उसका सम इधर गिवन है, तो ये चीज इसके बराबर उस वक्त होगी जब फॉर एग्जांपल अगर आप दो टर्म यहां पे पिक कर रहे हो, उनको मैनुअली ऐड कर रहे हो, या आप इस फॉर्मूले में n की वैल्यू टू पुट कर रहे हो और डायरेक्ट उनको ऐड कर रहे हो, दोनों का आंसर सेम होना चाहिए, क्योंकि स्टेटमेंट ये क्लेम कर रही है कि इस पूरी चीज का सम इसके बराबर है। तो आपने देखना है क्या वो सही क्लेम कर रही है, नहीं तो आप क्या करो, यहां पे दो टर्म लो और यहां पे जो n की वैल्यू टू पुट कर दो, तो टू से two cancel, two plus one क्या होता है three, one plus two three, इसका मतलब left hand side right hand side के बराबर है। तो इस तरह आप स्टेटमेंट चेक कर दो, ये आपने पी ऑफ टू निकाला है, मतलब प्रोपोजिशन में n की वैल्यू आपने टू पुट कर दी है। तो एक तो मैनुअल तरीका है, आप टू थ्री पुट करो और फिर बोल दो नहीं यार ठीक है, लेकिन इसका एक मसला है, अगर आप मैनुअल शुरू की तीन चार वैल्यू पुट करो वन टू थ्री फोर और बोलो कि यार हाँ ये ठीक है, तो इसमें एक मसला हो जाएगा। इसमें मसला ये होगा कि सब नेचुरल नंबर को कवर नहीं कर रही, आपने शुरू के तीन चार नंबर पिक किए तो मे बी आगे जाके मसला बन जाए, maybe n equal to ten पे सेटिस्फाई ना हो, तो आपको तो ओवरऑल सब नेचुरल नंबर की बात करनी है ना, अब सब तो नहीं पुट कर सकते हैं मैनुअली, तो आपको कोई मेथड चाहिए होगा। पहले मैं आपको एग्जांपल देता हूं जिसमें ये वाला मेथड खतरनाक होगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट दूं कि n square minus n plus forty one belongs to prime number, बड़े मशहूर एग्जांपल है ये। अब क्या स्टेटमेंट ठीक है या नहीं? अब कोई मैनुअली इसको सॉल्व करेगा तो क्या करेगा, n की वैल्यूज पुट करेगा। वो सबसे पहले n की वैल्यू वन पुट करेगा, वन यहां पे पुट करो, यहां पे वन पुट करो, वन माइनस वन तो सिंपल फोर्टी वन बच जाएगा। और आपको पता है फोर्टी वन एक प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर का मतलब जिसके दो फैक्टर हो, एक वो खुद ही हो और एक वन हो। तो फोर्टी वन का एक ही फैक्टर, दो ही फैक्टर है, एक फोर्टी वन खुद है अपना और एक वन है, मतलब फोर्टी वन को आप इसके अलावा किसी और तरीके से नहीं लिख सकते, दो ही फैक्टर है वन और फोर्टी वन। इसी तरीके से आप टू पुट करोगे, टू का square four, four minus two two, two plus one, two plus forty one forty three. N की वैल्यू टू पे आंसर क्या आ रहा है फोर्टी थ्री। एन की वैल्यू थ्री पे आंसर क्या आएगा nine minus three six, six plus forty one forty seven, forty seven भी एक प्राइम नंबर है। तो ऑब्जर्व करें शुरू की वैल्यूज पे तो स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, आपके पास प्राइम नंबर ही आ रहा है, लेकिन अगर आप इसकी बेसिस पे कंक्लूजन अपना दे दोगे कि स्टेटमेंट ठीक है तो फिर आप गलती भी होगे। क्यों? क्योंकि आगे जाते जाते अगर इस स्टेटमेंट में आप n की वैल्यू इकतालीस पुट करोगे तो स्टेटमेंट गलत साबित हो जाएगी। कैसे? आप पुट करो, ये हो जाएगा इकतालीस का स्क्वायर, n की जगह इकतालीस पुट करो और प्लस इकतालीस अपनी जगह पे, इकतालीस और माइनस इकतालीस कैंसिल हो गया, रिजल्ट पीछे क्या आ रहा है इकतालीस का स्क्वायर। याद रखना कोई भी स्क्वायर प्राइम नंबर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इकतालीस का स्क्वायर कुछ भी आ रहा होगा, फॉर एग्जाम्पल इकतालीस का स्क्वायर के आ रहा होगा, तो अब उसके तीन फैक्टर बन गए, मिनिमम की बात कर रहा हूं, तीन फैक्टर मिनिमम कौन से बने?
एक तो के खुद अपना है, फिर इकतालीस भी उसका फैक्टर है, फिर वन भी उसका फैक्टर है। तो याद रखना जब भी कोई स्क्वायर आपने लिख दिया ना, फॉर एग्जांपल मैं थ्री का स्क्वायर लिख रहा हूं नाइन, तो नाइन अब प्राइम नंबर नहीं होगा। जिस नंबर को आप स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हो वो प्राइम नंबर नहीं होगा, इस चीज को ध्यान में रखना। तो आपने ऑब्जर्व किया n equal to forty one पे स्टेटमेंट गलत साबित हो गई है। मैंने वही बोला था अगर एक वैल्यू भी गलत साबित कर रही है तो फिर वो स्टेटमेंट गलत मानी जाएगी। मे बी फोर्टी, n की वैल्यू फोर्टी टू पे ठीक हो, करके देख लेना, n की वैल्यू फोर्टी टू पुट करो शायद स्टेटमेंट ठीक हो, लेकिन एक वैल्यू पे खराब कर दीजिए, that's it. ये चीज काफी है इसको गलत साबित करने के लिए। तो यहां से इन सब चीजों को आपने ऑब्जर्व किया, यार हमें कोई मेथड चाहिए, हमें कोई एक मेथड चाहिए जिससे हम स्टेटमेंट को प्रूव कर सके मैनुअली। अब ये तो मैंने एग्जांपल दी है, मे बी कोई ऐसी स्टेटमेंट में जो वन फिफ्टीथ टर्म हो वो मसला कर रही हो, अब आप वन फिफ्टी पूरा पुट करोगे, वन से लेके वन फिफ्टी तक चेक करोगे क्या और फिर कंक्लूजन निकालोगे? तो कोई मेथड हमें चाहिए जिस मेथड के जरिए से हम स्टेटमेंट को प्रूव कर सकें। तो मेरे ख्याल में आपको प्रॉब्लम समझ आ गई है कि हमें mathematical induction की जरूरत क्यों पड़ी है। प्रॉब्लम मैंने पूरी समझा दी है। अब आ जाओ mathematical induction के ऊपर। तो डेफिनेशन आपने खुद ही अभी तक ऑब्जर्व कर ली होगी क्या होगी। ये मैथमेटिकल ऐसी टेक्निक है जिसके जरिए से आप किसी भी स्टेटमेंट को, प्रोपोजिशन को, इवन थ्योरम्स को आप प्रूव कर सकते हो। ये जरूरत थी इसकी और इस जरूरत को रेस्क्यू करने के लिए mathematical induction आ गया है। अब सवाल यह है कि इसको इस्तेमाल किस तरीके से करना है। हमें प्रॉब्लम समझ आ गई, हमें प्रॉब्लम का सॉल्यूशन समझ आ गया, लेकिन उस सॉल्यूशन को अप्लाई किस तरह करना है, किस तरीके से हम प्रूव करें अपने स्टेटमेंट को कि वो ठीक है या नहीं, मेथोडोलॉजी यहाँ पे क्या होगी। तो जरा मेथोडोलॉजी पे आ जाओ बच्चों। मेथोडोलॉजी ये होगी कि इस प्रूफ को समझाने के लिए मुझे दो एग्जाम्पल्स का सहारा लेना पड़ेगा। वो दो एग्जाम्पल क्या होंगी, वो एक हम लेंगे डोमिनो। डोमिनो एक गेम होता है जिसमें टाइल्स रखी हुई होती हैं, उसके आगे दूसरी टाइल होती है कम ही डिस्टेंस पे, तो पहली टाइल गिरती है वो उसके ऊपर गिरती है, करते करते पूरी लाइन में गिर रही होती है। जिंदगी में आपने देखा होगा कहीं ना कहीं, अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हो ऐसी चीज आपने कहीं ना कहीं देखी होगी। इसी तरह बहुत अरसे पहले एक एड आता था टक का, जिसमें हमारा पाकिस्तानी खूबसूरत नौजवान फवाद अहमद आता था उसके अंदर, तो उसमें भी टक बिस्किट ऐसे गिर रहे होते थे, तो उसको डोमिनो इफेक्ट कहते हैं। डोमिनो गेम इस टाइप का होता है, बाकी गेम समझ लेना क्या होता है वो गूगल पे जाके। तो बहरहाल एक वो एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे जिसमें होता क्या है कि आपके पास, अब मेरी डायग्राम बहुत बुरी है होती हैं, मेरा एक कोर्स था इंजीनियरिंग ड्राइंग का, मैंने पता नहीं किस तरह पास किया था वो, तो आप थोड़ा कंसीडर कर लो इस टाइप की टाइल है, ठीक है, पता नहीं किस टाइप की टाइल्स बनाई है मैंने, कंसीडर कर लो इस तरह पड़ी है, इस तरह इस तरह इस तरह। तो अगर एक गिरेगी तो दूसरी भी गिरेगी, फिर तीसरी भी गिरेगी, ठीक है। एक ये एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। एक और एग्जाम्पल मुझे बड़ी अच्छी मिली थी, वो है लैडर की, तो उसको भी जरा डिस्कस कर लेंगे।
एक लैडर की एग्जांपल है। तो होता यह है कि इन दोनों एग्जांपल को देने का मकसद क्या है। इन दोनों एग्जांपल में फॉर एग्जांपल आपको कोई बोले कि यार आपने सीढ़ी पे चढ़ना है, तो देखो जब भी आप सीढ़ी पे चढ़ोगे, आप अपनी मंजिल तक पहुंचो या ना पहुंचो, आपको पहला स्टेप लेना पड़ेगा। ऐसा पॉसिबल नहीं है, एज्यूम कर लो यहाँ पे पहला स्टेप लेने का मतलब यह है कि आपको किसी तरह यह पता चल जाए। पहला स्टेप आप ये बोलो सर मैं ज्यादा मेरी हाइट लंबी, मैं दूसरे पे चला जाऊं, तो मैं जो चीज बोलने लगा उस पर गौर करो कि आपको बेसिकली ये किसी तरह पता चल जाए कि आप पहली या दूसरी या तीसरी सीढ़ी पे चढ़ गए हो। ये मैंने बात बहुत इंपॉर्टेंट बोली है ताकि कंफ्यूजन ना हो आपको। क्या मैंने बात बोली है कि आपको किसी तरह कंफर्म हो जाए कि आप पहली या दूसरी या तीसरी सीढ़ी पे चढ़ गए हो, कदम रख लिया आपने, ये आपको श्योरिटी होनी चाहिए। एक ये बात इसको ध्यान में रखना। अब आ जाओ डोमिनो पे। अगर मैं आपको बोलूं डोमिनो आपने गिराने हैं तो आपको ये श्योरिटी होनी चाहिए कि आपने एक डोमिनो को गिरा दी है, क्योंकि आपको पता है अगर एक गिरेगा तो बाकी भी गिर रहे होंगे, तो आपने एक डोमिनो को गिराना है सबसे पहले, ठीक है। तो इन दोनों एग्जाम्पल को अगर साथ लेके चलो ना, और मैं एक सिंपल आपको स्टेटमेंट जो प्रूव करने को बोली थी मैंने, one plus two plus three up to general term इसकी एन है, ये फॉर्मूला मैंने बताया था आपको। तो ये जो मैंने बात डिस्कस की है ना, इसको आप कहते हो बेस केस। बेस केस का मतलब क्या होता है कि आप किसी एक वैल्यू पे प्रूफ करते हो कि ये स्टेटमेंट ठीक है। बेस केस चाहिए होता है। जैसे मैंने बोला कि आपको इतना पता होना चाहिए कि सीढ़ी पे चढ़े हो आप, इसी तरह आपको इतना पता होना चाहिए कि आपका डोमिनो गिरा है, ये बात पता होनी चाहिए। तो इसको आप mathematical induction की टेक्निक में कहते हो कि बेस केस क्या है, मतलब बेस केस आप प्रूफ करते हो कि किसी एक वैल्यू पे आप प्रूफ करते हो कि स्टेटमेंट ठीक है। अब वो कौन सी वैल्यू है, आ, वो स्टैंडर्ड तौर पे हमने value n equal to one रखी हुई है, लेकिन कोई मसला नहीं है, आप n equal to to पे भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं, आप n equal to three पे भी प्रूफ कर सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है इसमें। लेकिन हमने स्टैंडर्ड रखा हुआ है कि n equal to one base बिल्कुल सिंपल केस होता है, उस पर आप देखते हो क्या आपकी स्टेटमेंट ठीक है नहीं, क्योंकि अगर उस एक वैल्यू भी ठीक नहीं है तो बाकी तो डिस्कस करना फालतू है, पूरा मेथड फालतू है जब n equal to one पे बात ठीक नहीं है। तो स्टैंडर्ड हमने n equal to one रखा हुआ होता है। मैंने बताया था कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में n की वैल्यू जीरो भी आप बेस केस के तौर पे ले लेते हो। अच्छा, इसी तरह कुछ ऐसी भी एग्जांपल्स हैं जिसमें, अच्छा ये जो एग्जांपल्स होती है ना, इसमें बोला जाता है कि आप स्टेटमेंट को प्रूफ करो n की नेचुरल वैल्यूज पे, या ये भी बोला जाता है पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर मतलब नेचुरल नंबर। तो that's why सब नेचुरल नंबर प्रूफ करने के लिए आप बेसिक सी बात करते हो कि n equal to one natural number से आप स्टार्ट करते हो, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसी भी स्टेटमेंट होती हैं जिनको प्रूफ करने के लिए आपको बोला जाता है कि n equal to one से ना स्टार्ट करो, इसको किसी और वैल्यू से स्टार्ट करो। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक स्टेटमेंट लिखी हुई है टू की power n is less than n factorial. यहां पे वो बोलते हैं कि यार इसको प्रूफ करो n की इन वैल्यूज पे। तो जब वो आपको बोल रहे हैं कि आप प्रूव ही फोर से ग्रेटर पे करो, आप इसके अंदर n की वैल्यू वन पुट करके बोलो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, तो आप तो बहुत बड़े समझ जाओ आप लोग। तो कहने का मतलब ये कि जब आपको ऑलरेडी उन्होंने बता दिया कि ये स्टेटमेंट जो है, इस ये स्टेटमेंट ठीक उस वक्त है जब n greater than और इक्वल टू फोर है, तो जब आप इसका बेस केस डिस्कस करोगे तो बेस केस में फोर आप लेना, मिनिमम फाइव भी ले सकते हो, मैंने बताया, लेकिन स्टैंडर्ड क्या होता है फोर ले लेते हैं ना, तो इसका बेस केस फोर हो जाएगा। जबकि इस स्टेटमेंट में जब बात की गई है ओवरऑल सब नेचुरल नंबर पे, तो बेस केस आप n equal to one भी ले सकते हो। तो ये मैंने थोड़ी क्लैरिफिकेशन यहाँ पे दे दी है। अगर आप इसमें n equal to one put करोगे नहीं ठीक होगी, तो भाई किसने आपसे क्लेम किया है कि n equal to one पे ठीक है? हमारा तो क्लेम ही है कि n greater than और इक्वल टू फोर पे ठीक है, तो आपने चेक ही वो चीज करनी है ना, आप अपनी तरफ से क्यों चेक कर रहे हो सब चीजें? तो आप बेशक n की वैल्यू थ्री पुट करोगे नहीं सेटिस्फाई करेगा ये स्टेटमेंट, वैसे ठीक है उसकी डोमेन के अंदर ठीक है बिल्कुल, आप अपनी तरफ से डोमेन ना बनाओ उसकी। आप फोर पुट करोगे देखना ठीक होगी, टू की पावर फोर सिक्सटीन और four factorial twenty four, sixteen is less than twenty four. लेकिन अगर आप थ्री पुट करोगे तो आंसर आ रहा होगा ये चीज, टू की power cube eight, three factorial six, eight is less than six, ये स्टेटमेंट गलत है। तो आपने उनको जरा कंसीडर करना है वो जो कहना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे बेस केस आप क्या लोगे, आप लोगे n equal to four और आप प्रूफ करोगे कि n equal to four पे आपकी स्टेटमेंट ठीक है नहीं। ये था पहला कदम सीढ़ी पे या डोमिनो पे, आपको एश्योरिटी होगी है कि एक वैल्यू पे आपकी स्टेटमेंट ठीक है। अब इसे आगे बढ़ते हैं, इसको बेस केस कहते हो आप। फिर नेक्स्ट केस होता है जिसको आप बोलते हो इंडक्टिव केस, या इंडक्टिव केस ही बोलते हैं इसको। मैं नाम बता दूंगा कि इसमें इंडक्शन का नाम आया हुआ क्यों है, इसकी भी जरा मैं आपको एक रीजन बता दूंगा। अब इसकी जरूरत हमें क्यों पड़ी है, मैंने अभी प्राइम वाली एग्जांपल दी थी, बेस केस पर ठीक था ना वो, मसला दरमियान में कहीं आया, तो इसका मतलब सिर्फ बेस केस काफी नहीं है, इसके अलावा भी आपको केस चाहिए जो आपके ओवरऑल सबको कवर कर रहा है। अब उसको किस तरह कवर करते हो, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि n equal to one मतलब पहली डोमिनो नीचे गिर गई है, तो अब एक जनरलाइज स्टेटमेंट बात करते हैं कि अगर कोई भी k domino, k क्या मतलब भाई पांचवी डोमिनो, दसवीं डोमिनो, तीसवीं डोमिनो या पहली डोमिनो भी k के अंदर आ जाती है, k की वैल्यू वन से ग्रेटर होगी या वन हो सकती है, वन से ग्रेटर होगी। यहाँ पे जो k हम कंसीडर करते हैं ना इसके अंदर उसकी बात कर रहा हूं कि आप ये बोलो कोई भी केथ डोमिनो जो है ना वो गिर गई है, तो ये आप बेहतर मुझसे जानते हो कि अगर k वाली डोमिनो गिरेगी तो उससे अगले वाली भी गिर जाएगी। फॉर एग्जाम्पल k यहां पे वन है, अगर ये वाली डोमिनो गिर गई तो क्या टू नहीं गिरेगी? बिल्कुल गिरेगी। तो आपने किसी तरह सबसे पहले एज्यूम करना है कि जो के डोमिनो है वो फॉल कर गई है। अगर के डोमिनो फॉल करेगी तो के प्लस वन भी करना चाहिए, और अगर के प्लस वन कर रही है, ये आपने प्रूफ कर दिया, इसका मतलब सारी डोमेन आपने कवर कर ली। सारी डोमेन किस तरह कवर की? फॉर एग्जाम्पल अगर के वन है तो आपकी जो स्टेटमेंट है कि अगर के गिर गई तो के प्लस वन भी गिरेगी, मतलब वन गिर गई तो टू भी गिर गया। अच्छा, अगर के टेन है, टेन वाली गिर रही है तो इलेवन वाली भी गिरेगी, के अगर ट्वेंटी है, ट्वेंटी गिर रही है तो ट्वेंटी वन वाली भी गिरेगी। तो इसमें सारी डोमेन आपने कवर कर ली। लेकिन उसी वक्त जब आपने ये प्रूफ कर दिया कि के प्लस वन डोमिनो भी गिर रही है, इसको स्टेटमेंट की फॉर्म में कैसे लिखते हैं हम कि इफ जो केथ डोमिनो जो है, या इसको प्रोपोजिशन की सेंस में मैं इस तरह लिखूंगा, if P N sorry P K, N की जगह के पुट करना, P K is true then P K plus one is true. कहने का मतलब कि अगर आप किसी तरह एज्यूम कर लो कि के पे आपकी स्टेटमेंट ट्रू है, तो अगर के पे आपकी स्टेटमेंट ट्रू है तो फिर के प्लस वन पे भी ट्रू होगी। ये if and then की कंडीशन कहलाती है। इसके बारे में मैं आपको बताता हूं अभी तीस सेकंड के बाद, पहले मैं इसी को समझाता हूं कि आपने ये जो है ना, ये अपनी तरफ से बात एज्यूम की है। क्यों एज्यूम किया, वजह मैंने आपको बता दी है कि आप किसी तरह इस एजम्पशन को लेके चलो कि के वाली डोमिनो गिर गई है। इस एजम्पशन को लेके जाने के बाद अगर आपने के प्लस वन प्रूफ कर दिया तो वो ओवरऑल सब डोमेन कवर हो जाएगी। ये जो स्टेटमेंट मैंने लिखी है ना if then की, ये लॉजिक की एक प्रॉपर स्टेटमेंट होती है जिसको आप इंप्लीकेशन कहते हो। If and then की स्टेटमेंट को आप इंप्लीकेशन कह रहे होते हो। इसका मतलब क्या होता है, इसको प्रूफ किस तरीके से आप करते हो? इसको प्रूफ करने का तरीका ये होता है कि हम ये बोलते हैं कि अगर पहली वाली चीज आप ट्रू कंसीडर कर रहे हो, मतलब आपके पास if then की कोई स्टेटमेंट लिखी हुई है ना और आपने प्रूफ करना है, तो हम कहते क्या है, ये जो if then की स्टेटमेंट है ये फॉल्स कब होती है? फॉल्स वाला आप देख लो, ये फॉल्स उस वक्त होती है जब आपकी ये वाली चीज ट्रू है, इसको आप हाइपोथेसिस कहते हो और दूसरी स्टेटमेंट को आप कंक्लूजन कहते हो। मतलब then से पहले वाली होती है हाइपोथेसिस, then के बाद वाली होती है कंक्लूजन। कि अगर आपने हाइपोथेसिस दिया कि पी के ट्रू है और आपका कंक्लूजन मतलब दूसरी स्टेटमेंट फॉल्स हो जाए, तो इसका मतलब आपकी पूरी स्टेटमेंट फॉल्स है, क्योंकि जो आपने हाइपोथेसिस दिया था वो ट्रू साबित ही नहीं हो रहा, तो कंक्लूजन साबित ही नहीं हो रहा, इसका मतलब आपकी पूरी स्टेटमेंट फॉल्स है। तो आपकी स्टेटमेंट फॉल्स उस वक्त कंसीडर की जाएगी जब ये वाली चीज फॉल्स है। अगर आप हाइपो देखो हाइपोथेसिस को तो चेक नहीं करते ना, वो तो आपका हाइपोथेसिस है, असल तो कंक्लूजन को आप चेक कर रहे होते हो। अगर आपने हाइपोथेसिस दिया कि स्टेटमेंट ट्रू है के पे और के प्लस वन पे भी ट्रू है, तो अब आपकी स्टेटमेंट ट्रू मानी जाएगी। तो उसको प्रूव करने का तरीका ये होगा स्टेटमेंट को कि आप इसको एज्यूम करोगे और इसको प्रूव करोगे। अगर ये प्रूव हो गई, इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है ये हर वैल्यू पे करेक्ट है, क्योंकि इसमें हर वैल्यू शामिल हो गई है। के अगर दस होगा तो स्टेटमेंट के तहत टेन प्लस वन मतलब इलेवन भी ट्रू है। अगर n की वैल्यू यहां पे फॉर n k के बराबर है ना, तो k for example fifteen है, मतलब n की वैल्यू फिफ्टीन, तो इसका मतलब n की वैल्यू सिक्सटीन पे भी स्टेटमेंट प्रूव हो रही है। अगर n की वैल्यू सौ पुट कर रहे हो तो n की वन हंड्रेड वन वैल्यू पे भी स्टेटमेंट ट्रू हो रही है। तो अगर आपने किसी तरह ट्रू साबित कर दिया तो अब हर डोमेन जो है वो इसकी कवर हो जाएगी। ये मेथड आप यहां पे यूज करते हैं, ठीक है। तो ये जो पहला वाला केस होता है इसको हाइपोथेसिस बोलते हो, दूसरी वाली चीज होती है इसको आप कंक्लूजन बोलते हो इंप्लीकेशन की टर्मिनोलॉजी में। वैसे ये जो पूरा केस मैंने बताया ना सेकंड केस, इसको हम mathematical induction में कहते हैं इंडक्टिव केस। अब इंडक्टिव नाम आया कहां से? ये mathematical induction जो इंडक्शन है, ये आपने फिजिक्स में भी नाम सुना होगा कि मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने से करंट इंड्यूस होता है, ये वर्ड सुना होगा आपने। तो इंड्यूस का मतलब होता है ये अपनी तरफ से कुछ चीज हमने ऐड की है, शामिल की है कोई चीज अपनी तरफ से। तो यहां पे अगर आप देखो ये वाला केस जो है ये हमने इंड्यूस किया ना, एक हाइपोथेसिस दिया है कि यार के पे ठीक है, ये अपनी तरफ से बात हमने की है, और फिर हमने प्रूफ किया कि के प्लस वन पे भी ठीक है। अगर के प्लस वन पे ठीक है, आपने बोला कि हाँ यार ये स्टेटमेंट जनरलाइज ठीक है। के वन भी हो सकता है कि जैसे आपने ऊपर देखा था ना वन पे स्टेटमेंट ठीक थी बेस केस में, तो आप के को वन ले लो, कि के की वैल्यू वन पे स्टेटमेंट ठीक है, तो अगर आपने प्रूफ किया कि के प्लस वन पे भी ठीक है, मतलब वन प्लस वन टू पे भी ठीक है। इसी तरह अगर आप यहाँ पे के की वैल्यू टू लोगे तो के प्लस वन थ्री हो जाएगा। करते करते आप सब डोमेन को कवर कर लोगे, ठीक है। यहाँ पे स्टूडेंट का अभी जब मैंने तो प्रोसेस आप लोगों को समझा दिया ना, जब हम क्वेश्चंस ट्राई करते हैं ना, स्टूडेंट के जहन में आता है कि जो बेस केस है बड़ा इजी होता है, इसको करने की जरूरत क्या है, छोड़ देते हैं इसको डायरेक्ट, जो इतना इंपॉर्टेंट स्टेप है इसी पे आ जाते हैं, उसकी हमें करने की क्या जरूरत है। तो ये जहन में रखो, यहाँ पे दोनों कंडीशन इंपॉर्टेंट है। एक कंडीशन भी मसला करेगी तो सवाल मसला करेगा आपका। ये बात आपको इतनी बताएगा नहीं कोई, तो इसलिए मैं बता रहा हूं कि ये दोनों statement at a time fulfil होनी चाहिए। ऐसी आप लोग बेस केस को हल्का मत समझो। क्यों हल्का मत समझो? स्टूडेंट कहते हैं सर बेस केस को छोड़ दें, इंडक्शन पे आ जाते हैं, डायरेक्ट दूसरे केस पे आ जाते हैं। तो मसला यह है कि जो दूसरा केस है ये मैंने एज्यूम किस बेसिस पे किया है? क्या मैंने एम ही एज्यूम कर लिया कि के पे ट्रू करो? नहीं, मेरे पीछे एक रीजन थी जिसमें मैंने ट्रू किया था। रीजन क्या थी कि मैंने बोला था ये स्टेटमेंट एक वैल्यू पे ट्रू है। मैंने क्या बोला था बेस केस में कि स्टेटमेंट वन पे ट्रू है, ठीक है। तो जब मुझे पता चल जाए ना कि स्टेटमेंट वन पे ट्रू है, जस्ट जस्ट लाइक कि आप दूसरी सीढ़ी पे चढ़े हो, आप पहली सीढ़ी पे चढ़े हो, तो अब आप इस पोजीशन पे आ सकते हो कि आप बोल सकते हो कि यार एज्यूम करो अगर मैं दसवीं पे चढ़ गया, मतलब आप इस पोजीशन में आ गए हो। फॉर एग्जाम्पल आपने बेस केस प्रूव ही नहीं किया, आपको पता ही नहीं कि आप पहली सीढ़ी पे आ गए या नहीं आ गए, तो आप ये कैसे बोल सकते हो कि यार एज्यूम करो मैं दसवीं सीढ़ी पे हूं? आप एज्यूम ही नहीं कर सकते। पहले तो आपको प्रूव करना पड़ेगा सीढ़ी के ऊपर आए हो। तो बेस केस इंपॉर्टेंट है, बेस केस पे आप एजम्पशन करते हो कि यार बेस केस ठीक है, हाँ अब मैं एज्यूम करता हूं कि एज्यूम करो कि मैं दसवीं सीढ़ी पे चढ़ गया हूं, तो अगर मैं दसवीं सीढ़ी पे चढ़ गया हूं तो फिर ग्यारहवीं सीढ़ी पे भी चढ़ना चाहिए, और अगर ये ग्यारहवीं वाला प्रूफ कर दिया तो इसका मतलब सब डोमेन कवर, क्योंकि के अगर ट्वेंटी लोग हैं तो इक्कीस, थर्टी तो थर्टी वन, ठीक है। आ, तो इंपॉर्टेंट बात मैंने आप लोगों को क्या बताई है कि बेस केस पे आप कोई चीज प्रूफ करते हो उसके बेसिस पे आप आगे एज्यूम कर रहे होते हो। तो बेस केस खाली बेस केस पे रिलाई नहीं कर सकते। इसी तरह आपने कुछ ऐसी, अच्छा मैं एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल मैंने लिखी हुई थी अपने पास एक, तो एग्जांपल में आपको मिलेगा ये। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं कि, बल्कि यही एग्जांपल है, आ, मैं आपको बोलूं इसके अंदर कि फॉर्मूला ये है। फॉर एग्जांपल हम डिस्कस करते हैं कि नॉर्मली इसका फॉर्मूला क्या होता है। इसका फॉर्मूला होता है ना एन एन प्लस वन। तो जरा एन को मल्टीप्लाई करो एन से एन स्क्वायर, एन को वन से मल्टीप्लाई करो एन। मतलब इस फॉर्मूले को अगर मैं एक्सपेंड करके लिखूंगा तो इस तरह लिखा जाएगा। मैं इसके अंदर अपनी तरफ से कुछ चीज ऐड कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं प्लस टू ऐड कर देता हूँ और मैं बोलता हूँ कि बताओ ये स्टेटमेंट ठीक है या नहीं। आप बोलते हो कि सर हमें बेस केस की जरूरत नहीं है, ठीक है, बेस केस हम क्या करेंगे, अभी बेस केस नहीं यूज करते हैं, हम के वाला यूज करते हैं, मतलब इंडक्टिव केस हम यूज करते हैं। तो बच्चों जो मैं मेथड बताऊंगा ना इंडक्टिव वाला, आप यहाँ पे यूज करके देख लेना। आप के पुट करना, एज्यूम करना के पे ठीक है, फिर आप के प्लस वन पे प्रूफ करना, ये स्टेटमेंट के प्लस वन पे प्रूव हो जाएगी।
क्या आप स्टेटमेंट को ठीक मान लोगे? नहीं, ठीक मान ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि आपकी जो एजम्पशन है वो एजम्पशन ही किसी चीज पे बेस नहीं कर रही, एजम्पशन के पीछे कोई वैल्यू खड़ी भी नहीं है, तो आप कैसे एज्यूम कर सकते हो? आपने एजम्पशन ही गलत की है। एजम्पशन आप उस वक्त करते हो जब आपके पीछे कोई आंसर, आपको कोई वैल्यू पता हो कि इस वैल्यू पे सेटिस्फाई हो रहा हो, कोई एजम्पशन नहीं है। आप इसमें एन की वैल्यू फॉर एग्जाम्पल दो टर्म का चेक करो, दो टर्म का सम तीन आ रहा है, आप इसमें एन की वैल्यू टू पुट करो, थ्री नहीं आ रहा होगा। तो इसमें बेस केस ही जब आपने कंसीडर नहीं किया और जस्ट इंडक्टिव केस पे आपने रिलाई किया, तो आंसर आपको बता रहा होगा कि ये स्टेटमेंट ठीक है, जबकि आप कोई भी वैल्यू पुट करके देख लो स्टेटमेंट ठीक नहीं है। तो वजह यह है कि आपके पीछे कोई बेस ही नहीं थी। इस टाइप की बहुत से एग्जाम्पल मिलेंगी, बड़े मशहूर जमाना एग्जाम्पल है कि एन कोई भी इंटीजर जो है ना, ये स्टेटमेंट है कि फॉर एग्जाम्पल एन कोई भी एक इंटीजर है, वो किसके बराबर है? वो एन प्लस वन के बराबर है। अब ये सेंस बनाती है कि स्टेटमेंट गलत है, तो कोई भी आप इंटीजर लोगे, फॉर एग्जाम्पल एन की वैल्यू टू पुट करोगे, टू कभी भी थ्री के बराबर नहीं होता। लेकिन अगर आप बेस केस डिस्कस ना करो, आप कोई भी वैल्यू पुट करके स्टेटमेंट को चेक ना करो और डायरेक्ट आप आ जाओ इंडक्टिव केस के ऊपर, तो इंडक्टिव केस इस स्टेटमेंट को ट्रू मानेगा। जो मैं मेथड बताऊंगा चेक करके आप देख लेना, स्टेटमेंट को ट्रू मानेगा वो, जबकि आपको हकीकत में पता है भाई ये ट्रू ही नहीं है। तो आप बेस केस को इग्नोर करके इंडक्टिव पे नहीं जा सकते। इसी तरह आप इंडक्टिव को इग्नोर करके सिर्फ बेस केस से जज नहीं कर सकते। वो मैंने प्राइम वाली आपको थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल दी थी। तो डिटेल में बातें मैंने सारी कवर कर ली हैं। mathematical induction क्यों आप यूज करते हो, क्या प्रॉब्लम थी, किस तरीके से आप ये मेथड डिस्कस करते हो। अब मैं इंशाल्लाह आप लोगों को नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा कि सारे सवाल इंशाल्लाह हम देखेंगे। मैं एक सवाल आप लोगों को प्रॉपर करवा दूंगा, बाकी सवाल जो है ना उनमें मेन एक चीज होती है जो मसला करती है स्टूडेंट को, वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है बच्चों, तो इस लेक्चर में इतना ही। अल्लाह हाफिज।